हेलो दोस्तों, नमस्कार, वेलकम। फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम एक रिफाइनरी लिमिटेड कंपनी की बात करने वाले हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ बीटेक वाले विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। अगर आपके पास बीटेक से रिलेटिव क्वालिफिकेशन है तो आप government job all Indian post के अनुसार मेल फीमेल इसमें आवेदन कर सकते हैं। ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। 20 और 2021 की अच्छी वैकेंसी है जिसमें आप लोग आवेदन कर पाएंगे। मैं ज़्यादा समय आपका बर्बाद नहीं करूंगा, आप यहां पे सीधे क्लियर ही नोटिफिकेशन पे लेके चलूं तो ये देखिएगा पूरा 15 पेज का नोटिफिकेशन है और इसकी जानकारी आप वेबसाइट से भी ले सकते हैं। वेबसाइट से जैसे मैं बात करूं, आपको इसकी वेबसाइट की जानकारी हम देंगे, आप प्लीज़ अंत तक देखिएगा वीडियो। और फॉर्म कैसे जमा करना है वो भी मैं आपको इसकी जानकारी अंत में देने वाला हूं। यहाँ पे सबसे पहले क्वालिफिकेशन और इसकी जो प्रोसेसर है उसके बारे में यहाँ पे जानकारी आपको मैं दे देता हूँ। ये देखिएगा, इसमें 25 या 18 या इससे अधिक तक आपके पास आयु आयु सीमा है तो आप इसमें लगा सकते हैं। चौवन वर्ष तक का विद्यार्थी इसमें लगा सकता है, लेकिन ध्यान रखिएगा इसमें मिनिमम एक्सपीरियंस भी दिया हुआ है। यहाँ पे कई काफ़ी हाई लेवल की पोस्टें हैं और I think ये एक्सपीरियंस आपके पास होगा तो ही आप इसमें लगा पाएंगे, क्योंकि काफ़ी अधिकारियों की पोस्टें हैं तो आप इसमें जब भी नौकरी कर पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेसर की बात करें तो दोस्तों आपको बता दें, अगर आपके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन दोनों है तो आपको यहाँ पे इंटरव्यू दे के ही सिलेक्शन प्राप्त करना होगा। किसी प्रकार का कोई एग्जाम रिटन टेस्ट वगैरह नहीं करना होगा। इसमें आपको जनरल Manager से चीफ Manager तक की और प्रोजेक्ट फिलिप्स ऑफिसर की पोस्ट इसमें दी हुई है। तो दोस्तों आप लोग इसे फॉर्म को जमा करवाना चाहते हैं तो आपके पास बीई बीटेक किसी भी यूनिवर्सिटी से पास हुआ हुआ विद्यार्थी होना ज़रूरी है। महिला और पुरुष दोनों ही इसमें आवेदन कर सकते हैं। गुवाहाटी असम से निकली हुई वैकेंसी है, ऑल इंडियन वैकेंसी है। अगर आपके पास ये चीज़ें हैं तो आप इसमें लगा पाएंगे। यहाँ पे mechanical, chemical, electronic, electronics institute engineering वाले विद्यार्थी ही इसमें आवेदन कर पाएंगे। 25 और 18 ईयर का मैक्सिमम एक्सपीरियंस, यानी कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो I think अगर किस चुने हुए विद्यार्थियों के पास ही ये एक्सपीरियंस होगा या फिर उनके पास होगा जो इसमें पहले से ही काम कर रहे हैं। तो दोस्तों I think अगर आपके पास एक काम की वैकेंसी है तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, अपना टाइम बर्बाद ना मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आपके लिए ये पोस्ट है तो आप इसके आवेदन कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये एक वैकेंसी है जिसमें आप लोग आवेदन करेंगे, ऑनलाइन जमा करवा सकते हैं। ऑनलाइन कैसे जमा करवाएंगे ये भी मैं आपको यहाँ पे क्लियर करवा देता हूँ, क्योंकि कुछ विद्यार्थी हैं जिन्हें आवेदन करना भी होता है। तो यहाँ पे अगर आप इसमें आवेदन करेंगे तो ये देखिएगा, मैं यहाँ पे थोड़ी सी आपको जानकारी दे दूँ। Manager वगैरह की सारी पोस्टें हैं, एक एक दो दो पोस्टें हैं। तो ये ये पोस्ट हैं, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, अच्छी खासी तैयारी है तो आप इसमें सीधी भर्ती में जाके जानकारी ले पाएंगे। तो दोस्तों अब हम लेके चलें आपको ऑनलाइन के बारे में। ऑनलाइन से आप इसे सबमिट कर पाएंगे, ऑनलाइन से आप इसे जमा करवा पाएंगे। NRL की रिक्वायरमेंट के अनुसार हम बात करेंगे जिसमें आप लोग जमा करवाएंगे। तो ये इसकी पूरे नियम हैं, निर्देशक हैं। अप्लाई करने का सीधा फॉर्म आ चुका है और फॉर्म के लिए आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो दोस्तों ये इसका विवरण है, आप यहाँ से इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं और इसका ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक आपको नीचे दिया जाएगा ताकि आप लोग इसमें आराम से और आसानी से आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए। Thank you. जय हिंद दोस्तों।